तो किसान भाइयों, फसल में देसी दारू का स्प्रेइंग किया जाता है, ये बात आपको पता है, सभी को पता है। कितना डोज लेना है ये भी बात आपको पता होगी, लेकिन क्या आपको पता है हमारे इस चैनल के ऊपर नया क्या मिलता है? तो हमारे इस चैनल के ऊपर नया मिलता है, उसका मतलब उसका साइंटिफिक रीजन क्या है, मारते ही रिजल्ट मिलता है, ये सब बातें तो ठीक है, लेकिन क्यों मिलता है, साइंटिफिक रीजन क्या है उसके पीछे, अगर ये पता होता है तो हम उसका इस्तेमाल और भी अच्छे तरीके से कर सकते हैं, और भी ज़्यादा इफेक्टिवली के तौर पर उसका इस्तेमाल हमारे फसलों में अगर किया जाएगा तो हमारा प्रोडक्शन और उसका रिजल्ट और भी ज़्यादा बढ़ सकता है। तो चलिए आज के इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि भाई देसी दारू के बारे में, मतलब उसका इन्वेंशन किसने किया होगा, साथ ही साथ उसका मतलब इन्वेंशन मतलब क्या है, देसी दारू का फसल में स्प्रेइंग किया जाता है ये किसने ढूंढा होगा, साथ ही साथ देसी दारू का कंपेटेबिलिटी क्या है, किन किन दवाइयों के साथ इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, कौन सी दवाई के साथ सबसे बेस्ट रिजल्ट आते हैं, वो भी हम इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं। इसका असल में डोज क्या होना चाहिए, अलग अलग डोज अलग अलग किसान बताते हैं, तो ये सभी चीजें आज के इस वीडियो में आपको पता होने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक लाइक के साथ, धमाकेदार लाइक हो जाना चाहिए। तो चलिए फसल में देसी दारू का स्प्रेइंग, ठीक है। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे कि भाई देसी दारू के अंदर ऐसा कौन सा घटक होता है कि जो इतना इफेक्टिवली कार्य करता है। तो देसी दारू के अंदर जो हमारे फसलों के ऊपर कार्य कर रहा है स्प्रेइंग के बाद, वो घटक है आपका अल्कोहल। तो ये बात आपको अच्छे से जान लेनी चाहिए। तो ये जो अल्कोहल है, ठीक है ना, ये जो अल्कोहल है ये कौन कौन सी चीजों में होता है, ये पेट्रोल में भी होता है, केरोसिन में भी होता है, डीजल में भी होता है और देसी दारू में भी होता है। देसी दारू में ज्यादा पैमाने पर होता है, ऐसा कम ज्यादा लेवल उसका हर एक चीज में होता रहता है। तो सबसे पहली बात, इसका इन्वेंशन किसने किया स्प्रेइंग का, तो भाई ये किसान ने किया है। वो किसान का नाम यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, क्यों, ये हमने भी नहीं किया है बॉस। तो ये देसी दारू का स्प्रेइंग का जो भी इन्वेंशन चीज भी किसान ने किया होगा। हमारे इंडिया के अंदर सिस्टम होना चाहिए, जैसे कि अमेरिका, यूरोपियन कंट्रीज के अंदर वहाँ पे पेटेंट होते हैं और आसानी से मिल भी जाते हैं। हमारे इंडिया के अंदर कोई भी सिस्टम भी नहीं है, वो भी पेटेंट वाला सिस्टम यूरोपियन का है, इसलिए बाहर लोग के लोगों के लिए स्ट्रिक्ट रहता है क्राइटेरिया, उन लोगों के लिए आसान हो जाता है। तो हमारे देश का भी कुछ ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि भाई ये इसने इन्वेंट किया था, ये इसको देना चाहिए, इसका राइट होगा या फिर उसका क्रेडिट उस किसान को या फिर इस बंदे को मिलना चाहिए। लेकिन नहीं है, वो बात छोड़ दो, ठीक है। तो वो किसका इन्वेंशन हुआ वो जाने दो, लेकिन अच्छा किया बंदे ने, जो भी किया अच्छा किया। तो अल्कोहल होता है, ठीक है। हमने एक वीडियो में बताया था कि हमने एक केरोसिन का इस्तेमाल किया था फसल के ऊपर छिड़काव करने के लिए, बहुत ही शानदार रिजल्ट मिले थे। लेकिन उसका एक ड्रॉबैक था कि भाई स्प्रेइंग करते वक्त आंखों में जलन ज़्यादा होती है, तो उससे अच्छा तो ये भाई देसी दारू से कोई टेंशन नहीं आता होगा। आ, आंखों में जलन जैसा तो कोई टेंशन नहीं आता है, ठीक है ना। तो अल्कोहल, अल्कोहल आपके फसल के ऊपर क्या कार्य करता है ये सबसे महत्वपूर्ण है। तो अल्कोहल के फायदे क्या-क्या है आपकी फसलों के अंदर। देसी दारू का जब आप इस्तेमाल करते हो तो आपके पत्तियों के अंदर हरा भरापन बढ़ जाता है, यानी कि क्लोरोफिल कंटेंट बढ़ जाता है, हरित द्रव्य बढ़ जाता है, ये सब आपको पता है, ठीक है। उसके बाद ये जो शिराएं होती है ना आपके फसलों की या फिर आपके पत्तियों के ऊपर, तो उन पत्तियों की जो भी शिराएं वो एकदम ऐसे उभर कर आ जाती है। मतलब जैसे जिम में जाने वाला बंदा होता है जो एक्सरसाइज करके उसकी नसें अच्छे से दिखती है, वो हेल्दी पर्सन होता है। तो उसी तरीके से आपकी पत्तियां भी हेल्दी दिखना स्टार्ट हो जाती है। तीसरा फायदा भी है इसका, इससे क्या होता है, जब भी आप अल्कोहल का या फिर देसी दारू के द्वारा जो भी स्प्रेइंग करते हो तो आपकी पत्तियां रफ बन जाती है। आपने एक ऑब्जर्वेशन भी किया होगा कि आपकी पत्तियों में एक मजबूती या फिर एक रफनेस पना आ ही जाता है, जिससे आपको फायदा भी होता है। और उसी रफनेस के कारण आपके फसलों के ऊपर जो भी कीटक है या फिर रोग है वो आपके फसलों के ऊपर कम अटैक करते हैं। अभी कीटकों की बात करें तो अल्कोहल के अभी थोड़ा सा उदाहरण हमें फिर से बाहर का लेना पड़ेगा, तो समझ जाओ ये उदाहरण आपको ये कीटकों को कंट्रोल करने के लिए, समझाने के लिए। जैसे कि कोई आदमी अगर कोई देसी दारू का सेवन करता है तो अगर लिमिट में करता है तो उसको कोई ज़्यादा साइड इफेक्ट उसमें नहीं होता है, लेकिन अत्यधिक मात्रा में अगर वो कोई आदमी अगर अत्यधिक मात्रा में देसी दारू वगैरह अल्कोहल का सेवन करे तो उसके साइड इफेक्ट उसके ह्यूमन बॉडी में दिखाई देते हैं। तो उसी तरीके से जब भी हम देसी दारू का स्प्रेइंग हमारी फसलों के ऊपर करते हैं तो ये इतना इतना शरीर हो गया आपकी कीटकों का, तो उस शरीर की तुलना में जो अल्कोहल उसको मिल रहा है ऊपर से स्प्रेइंग की तुलना में, तो भाई आप समझ जाओ कि उसको भी वह साइड इफेक्ट होता है। सिर्फ अल्कोहल के यानी कि देसी दारू के सिंगल स्प्रे से ही वहाँ पे बहुत सारा काम हो जाता है, आपके कीटकों के ऊपर भी होता है। और रोगों के ऊपर तो भाई आपकी पत्तियां मजबूत होती है इसीलिए होता है। डायरेक्टली इसका कोई अभी तक प्रमाण नहीं मिला है कि भाई ये फंगस के इस स्टेज को प्रभावित करता है वगैरह वगैरह, ऐसा तो कोई नहीं। लेकिन कीटकों के ऊपर तो इसका हम अनुमान भी लगा सकते हैं, क्योंकि कीटक भी एक प्रकार का प्राणी है और हम भी, हमारा सिस्टम और कीटकों का सिस्टम लगभग सेम होता है। तो इसी तरीके से ये जो देसी दारू का स्प्रेइंग आपके कीटकों के ऊपर जाता है तो वो जो मरने की जो पॉसिबिलिटीज है वो ज़्यादा रहती है। तो इसीलिए हमने एक स्प्रे भी बनाया है जो कि आपके लिए खासकर है। तो देसी दारू के साथ साथ हम इस स्प्रेइंग कॉम्बिनेशन में लेने वाले हैं एक कीटनाशक जिसका नाम है प्रोक्लेम। तो आप इस प्रोक्लेम का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा और शानदार रिजल्ट मिलेगा कीटनाशक के तौर पर। जब होता है ना आपके अस्त्र व्यस्त्र सब विफल हो जाते हैं, तब अस्त्र शस्त्र विफल हो जाते हैं, तब आप देसी दारू और प्रोक्लेम का इस्तेमाल कर सकते हो एक लास्ट ट्राई के तौर पर कि भाई सब कुछ हो गया। जैसे रोगों में सब कुछ हो जाने के बाद हम बोर्डेक्स मिक्सचर का इस्तेमाल करते हैं लास्ट ट्रीटमेंट के तौर पर, तो उसी तरीके से देसी दारू और प्रोक्लेम का लास्ट ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं। तो आपको एक बात समझ लेनी चाहिए कि अभी देसी दारू का डोज कितना लेना है। तो देसी दारू के अलग अलग प्रकार के डोज किसानों ने बनवाए, फिर भी यहाँ पे आइडियल डोज माने तो आप 200 लीटर पानी के लिए 500 ml देसी दारू का छिड़काव के लिए इस्तेमाल कर सकते हो और प्रोक्लेम आप 50 ग्राम से 100 ग्राम तक 200 लीटर पानी के लिए छिड़काव के लिए इस्तेमाल बेझिझक कर सकते हो। ठीक है, तो ये हो गया इसका। अभी धनिया के फसल के अंदर ये जो देसी दारू का स्प्रे बहुत पॉपुलर हुआ है, क्यों हुआ है? क्योंकि <coughs> सॉरी, देसी दारू का स्प्रेइंग जब हम धनिया के फसल के ऊपर करते हैं हार्वेस्टिंग से आठ दिन पहले, तब धनिया के फसल के अंदर इतनी चमक आ जाती है। एक पॉइंट बताना रह गया, चमक भी आ जाती है। आप देखना जब भी आप देसी दारू का स्प्रेइंग करते हो तो आपके पत्तियों में एक प्रकार की शाइनिंग चमक आ जाती है। तो वही धनिया के फसल के ऊपर भी आप हार्वेस्टिंग से पहले आठ दिन पहले भी स्प्रेइंग करते हो तो आपकी पत्तियों में वही शाइनिंग भी आपको मिल जाती है, और ज़्यादा ग्रीन टोन बढ़ जाता है, जिसके कारण आपको आपके जो भी एक फसल होगी उसको अच्छा रेट मार्केट में मिल जाता है। तो यहाँ पे इसके स्प्रेइंग के साइड इफेक्ट भी है, वो भी बताना बहुत ज़रूरी है। अभी साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, तो ये जो देसी दारू का जो भी स्प्रेइंग है अगर आप करते हो, एक आध बार करते हो, दो बार करते हो, अच्छी चीज़ है। लेकिन अभी आपने आदत लगा दिया फसल को कि यार हर आठ दिन और पाँच दिन पे आपका देसी दारू हर एक स्प्रेइंग कॉम्बिनेशन में जा रहा है, कंपेटेबल तो ये सभी के साथ है लगभग, कोई टेंशन वाली बात उसमें नहीं है। तो हर एक स्प्रे में जा रहा है, हर महीने में चार चार बार पाँच पाँच बार अगर आपका देसी दारू का स्प्रेइंग जा रहा है तो वहां पे तकलीफ होगा आपको। कैसे? जब ये आप देखना ये नसें उभर कर लाता है, आपका ग्रीन टोन बढ़ाता है, आपके पत्तियों के ऊपर शाइनिंग लाता है, तो ये सब चीजें करने के लिए फसल का लगता है स्टोरेज। तो ये स्टोरेज देसी दारू के स्प्रेइंग के बाद बहुत ज्यादा पैमाने पर पैमाने पर यह खर्च होता है, और ये जो स्टोरेज ज़्यादा खर्च हो गया है तो आपका नुकसान भी कितना है आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। आपको वेट में लास्ट में जो वेट मिलता है फलों का या फिर आपकी सब्जी का या फिर जो भी आपका उत्पादन है उसका, तो वो आपको हद से कम मिल सकता है, मतलब जितना मिलना चाहिए उससे कम मिलता है अगर आप एक्सेस स्प्रे लेते हो। तो भाई जितना ज़रूरी है उतना ही, महीने में एक आध स्प्रे ठीक है, हार्वेस्टिंग से पहले दस बार दस बारह दिन पहले एक स्प्रे ठीक है, दो तीन स्प्रे आप पूरे जीवन काल में निकालोगे तो अच्छी चीज़ है। लेकिन हद से ज़्यादा इस्तेमाल करोगे भाई वो नुकसान ही देगा, चाहे वो कितनी भी अच्छी चीज़ हो। अमरूद भी आपको पता है अगर हद से ज़्यादा अगर हो गया तो उसका क्या साइड इफेक्ट ही होता है, सभी चीज़ों में होता है। तो उसी तरीके से ये चीज़ अच्छी होकर भी बुरी बन जाती है। सही डोज में ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए। जितना डोज कम करोगे, अभी यहाँ पे मैंने पाँच सौ एम एल लिखा है ना, आप ढाई सौ एम एल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। जितना कम डोज में इस्तेमाल करोगे उतना अच्छा चीज़ है, जितना ज़्यादा इस्तेमाल करोगे इससे भी कुछ ज़्यादा बढ़ा देंगे, यार इतना चमक के पाँच सौ एम एल में आ गया, हम एक लीटर डाल देते, बहुत तगड़ा रिजल्ट आएगा, तो वो लालच बुरी वाला हो जाएगी और आप फंस जाओगे। तो यहाँ पे डोज वगैरह नहीं बढ़ाना है, इससे कम डोज किए करके ट्राई करके देखो उसमें रिजल्ट आ सकता है कि नहीं, क्योंकि भाई एक प्रकार का ये भी खर्चा है हमारे फसलों के लिए। तो हम खर्चा चाहे दो रुपए का हो या फिर दो सौ रुपए का हो या फिर दो हज़ार रुपए का हो, हमें यह ट्राई करना है कि दो हज़ार रुपए से पंद्रह सौ रुपए के ऊपर कैसे आए, बीस रुपए से पंद्रह रुपए के ऊपर कैसे आए। तो ये हम ट्राई करने का मेंटेलिटी जब तक नहीं रखेंगे तब तक हमारी खेती फायदेमंद नहीं हो सकती। तो भाई आपने जो परसों वाला वीडियो है उसको बहुत जम के प्यार दिया, तो जो हमने बताया था भाई कीटकों को खानों के कीटकों के खाने के अंदर एक कीटनाशक मिलाकर हम उसको लालच देकर मारेंगे, तो ये एक उसी प्रकार का एक वीडियो है कि कीटकों को नशा देकर मारेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और हाँ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके AnnaNirmata चैनल को सपोर्ट जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।